My name is Krishna Om Dwivedi and today we are discussing about question number 5 of chapter number 9 Ray Optics standard 12th. इसमें क्वेश्चन में है कि a small bulb is placed at the bottom of a tank containing water to a depth of 80 centimetre. हमारे पास क्या है, यहाँ पे एक कोई टैंक है। अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारे पास क्या है, एक टैंक है, कुछ इस तरह से एक टैंक है। तो इसमें क्या है कि टैंक के बॉटम में एक बल्ब है। टैंक के बॉटम में क्या है, एक बल्ब है लाइक this. अब इसमें से ये है कि और ये इसकी डेप्थ कितनी है, this depth will be 80 centimetre. ठीक, ये कुछ ऐसा दिया हुआ है यहाँ पे। अब अगर हम इसमें देखें तो इसमें ये बोल रहा है कि what is the area of the surface of water through which light from the bulb can emerge out. मतलब यहाँ से क्या है ना, कंटिन्यूअसली बल्ब के थ्रू लाइट सरफेस तक जा रही है, ये कुछ इस तरह से लाइट जा रही है और यहाँ पे क्या है ना, कंटिन्यूअसली लाइट ऐसे जाती है और ये पानी की सरफेस से बाहर निकल जाती है। ठीक है, पर हमें ये पता करना है कि कितना ऐसा पोर्शन है जहाँ से लाइट बाहर निकलती है और कितना ऐसा पोर्शन है जहाँ से लाइट बेंड हो करके उसी मीडियम में वापस आ जाती है। मान लेते हैं कि इतना एक ऐसा एरिया है जहां पे लाइट इमर्ज आउट हो रही है from the surface of water, और बाकी का हमें क्या करना है, बाकी का ये पोर्शन मान लो इस, इस पोर्शन के बाद, इतने पोर्शन के बाद ये जो है ना लाइट बेंड होकर के उसी मीडियम में वापस आ जा रही है। अब लाइट उसी मीडियम में वापस कैसे आएगी, इसका मतलब ये क्या कर रही होगी, यहाँ पे टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन को फॉलो कर रही होगी। मतलब यहाँ पे अगर हम देखें इस पोर्शन के आगे अगर हम जाते हैं तो ये क्या है, ये इस पोर्शन पे ये एंगल कितना हो जाएगा, this angle will be critical angle. अब अगर ये एंगल क्रिटिकल एंगल है तो हम लोग इसको ऐसा सम कर कंसीडर कर लेते हैं, this one will be parallel line to this one, तो और ये हमारी मान लो ये इस पोर्शन की रेडियस हो जाएगी। तो अगर ये एंगल सी है तो ये एंगल भी कितना हो जाएगा, this angle will be also C. इसको कुछ नाम दे देते हैं, this one is source O, ये हमारे पास हो जाएगा, तो ये हमारे पास हो गया ओ, यहाँ पे पी ले लिया, यहाँ पे क्यू ले लिया। ठीक है, तो मुझे क्या करना है, मुझे इस पोर्शन का, ये जो पोर्शन है हमारा, इस पोर्शन का सबसे पहले रेडियस फाइंड करना है, उसके बाद हमें क्या करना है, एरिया फाइंड करना है। तो उसके लिए सबसे मेन चीज़ है कि अगर मुझे यहाँ पे क्रिटिकल एंगल की वैल्यू मिल जाए तो मैं ईजिली यहाँ पे पता कर सकता हूँ कि यहाँ पे पी क्यू की वैल्यू कितनी होगी। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो हमें पता है from T I R, from T I R total internal reflection. तो हमें पता है कि sine C is equal to कितना होता है, that is equal to one by N, और हमें एन गिवन है, refractive index of water is 1.33। तो यहाँ पे हमने क्या किया, sine C is equal to one upon में 1.33, ठीक है। अब अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसमें हो जाएगा 1 डिवाइड बाई 1.33, और उसके बाद हमें क्या करना है, उसका साइन इनवर्स ले लेना है। Then that is equal to value of sine C is, the value of sine C is equal to, या हम लोग ऐसा कह सकते हैं यहाँ पे value of C is equal to 48.75 degree, ठीक है। ये हमें यहाँ पे सी की वैल्यू मिल चुकी है। अभी हमें क्या करना है, यहाँ पे सी की वैल्यू मिल गई, अब डायरेक्टली हम लोग ले लेते हैं यहाँ पे from triangle, from triangle P O Q, तो इसमें हो जाएगा जाकर के डायरेक्टली ले लेते हैं tan C is equal to कितना हो जाएगा, परपेंडिकुलर पी क्यू अपॉन में base that is equal to O P. यहाँ पे टेन सी की वैल्यू है यहाँ पे 48.75 is equal to P Q हमें पता करना है, और यहाँ पे 80 सेंटीमीटर है तो इसकी जगह पे हम चाहें तो 0.8 मीटर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा the value of P Q, इसका सबसे पहले तो हम टेन की वैल्यू पता कर लेते हैं। टेन forty eight point seven five की वैल्यू होती है 1.14 is equal to P Q upon में 0.8। अब इस पी क्यू को हम लोग इधर ले लेते हैं, P Q is equal to 1.14 into में 0.8, देन मल्टीप्लाई बाई हम लोग क्या कर देते हैं 0.8 कर देते हैं। तो यहाँ पे पी क्यू की वैल्यू कितनी आ गई, that is equal to 0.91 metre हो गई, ये हमें मिल गई। अब हमें एरिया ऑफ द सरफेस पता करना है, then area of the surface, of the surface from where, from where light emerge out, from where light emerge out, तो वो एरिया हो जाएगा, because this is a, uh, circular surface, then area is equal to हो जाएगा पाई इंटू में P Q square, because P Q is working as a radius, then area is equal to pi means 3.14 into में 0 पॉइंट में nine one whole square, then multiply by 0.91 into 3.14. Then this value will be area of that surface will be 2.6 meter square. This is the surface from where the light will emerge out. बाकी की जो बची हुई सरफेस होगी वहाँ पर लाइट बेंड होकर के सेम मीडियम में आ जाएगी।